कोई रिस्ता और कोई नाता सदा के लिए नहीं रहता दोस्तों, सदा के लिए रहता है केवल सत्य और भगवान नमस्कार दोस्तों मैं जोतिस अचार रहे, सचिन कुकरेती आपका अपने चैनल अनील केंट जोतिस में हार्दी कभी रिंधन करता हूँ आज का ये जोटिस का कारतर्म वृष्चिक रासी के लिए बेहद खास है एक विसेस विसेपर आजम चर्चा करने जा रहे हैं वृष्चिक रासी के लिए 2022 साल के अंतिम तीन मेहिने अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर आपके लिए कैसे रहेंगे अपितु कैसे रहेंगे ये नहीं सभी कुछ बहुत बारी की से आजम चर्चा करेंगे आपके बारे में नवगरे आपको क्या फल देने में सक्समें तीन महीनों में क्या बड़ा बदलाव आपके जीवन में आने वाला है शनी और देवग्रू ब्रसपती वक्री से मारगी हो रहें 23 अक्टूबर को सनी देव और 24 नवंबर को देवग्रू ब्रसपती मारगी हो जाएंगे तो क्या आपको फल मिलने वाले हैं व्रिश्चिक रासी को ये साल जाते जाते आपको क्या फल देगा इसी विसे पर आज हम चर्चा करेंगे और सभी कुछ जानेंगे आपका सिक्सा, आपका प्रेम प्यार, वैवाहिक जीवन, करियर, भाग्य, फाइनेंसियल, बिजनिस कैसा रहेगा, नेगिटिव, पॉजिटिव, क्या सावधानी र सुरू होगा, तो वरिष्चिक रासी से ग्रहव गौचर की उपस्तती कुछ इस परकार से रहेगी, जैसा यहां पर आप देख रहे हैं, आपके तीसरे घर में विराजमान है, शनिदेव, आपके पंचम भाव में है, देव गुरू, ब्रस्पती, आपके छटे घर में विर सारी की से समझना दोस्तों, क्या मिलने वाला है आपको, सबसे पहले दोस्तों, आपके मंगल देव, सैवन्थ हाउस में है, रासी के मालिक, लेकिन 16 अक्टूबर को आपके अश्टम भाव में चले जाएंगे, और 13 नवंबर तक आपके अश्टम भाव में रहेंगे, तो 16 अक्टूबर से लगाकर 13 नवंबर के बीच में मंगल अश्टम भाव में रहेंगे, तो स्वास्ते पर ध्यान रखना है, और क्या आपको सावधानी रखनी है, कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट, कोई भी मिटिंग अटेंड करने की सोच रहे हैं, या कुछ भी आप बड वक्री होके वापस मंगल आपके सेवंध हाउस मेंगे, तो आपके लिच्छ रहेगा, ठीक है, 13 नवंबर के बाद आपका आत्म विश्वास और आपका स्वास्ते भी अच्छा देखा जाएगा, इसी के साथ मैं दोस्तो, शनी देव, मारगी हो रहे हैं, 23 अक्टूबर में आपके तीसरे घर में, अब इसका क्या फल मिलेगा आपको सबसे पहले तो, आप जो भी काम कर रहे थे, ठीक है, अपने करियर में, या फिर अपने आसपडोस को लेकर, अपने समाज के प्रती, अपने पढ़ाई को लेकर, जो भी, जिस भी काम में आथ हाथ डाल रहे थे, लेकिन उसका proper फाइदा पूरा result आपको नहीं मिल पा रहा था तो शनीदेव मारगी हो रहे हैं 23 अक्टूबर से लगा कर आपको बहुत अच्छा फाइदा जरूर मिलेगा शनीदेव के मारगी हो जाने से. वहीं तीसरा घर होता है ओनलाइन चीजों का साथ में ट्रैवलिंग का साथ में साहस प्राकरम का भी होता है इसका मतलब कि आपके अंदर जो laziness था काम करने में कोई भी मन नहीं लग रहा था आपका या फिर काम कर रहे थे तो आपको satisfaction नहीं मिल रही थी शनी मारगी हो रहे है satisfaction भी मिलेगा काम करने में मन भी लगेगा साहस उत्सा और stamina आपके अंदर बहुत अच्छा देखा जाएगा इसी के साथ बुद्ध घर है और शुक्र घर है कहां पर गोचर करेंगे आपके तुला रासी में transit करेंगे सुक्र करेंगे 18 अक्टूबर को और बुद्ध करेंगे 26 अक्टूबर को आपके बारवे घर में जब बारवे घर में शुक्र चले जाएंगे ना तो सबसे पहले तो आपके थोड़े खर्चे तो रहेंगे लेकिन आपकी जो जरूरत है आपके जो desires है वो भी पूरे होंगे ठीक है ना फॉरण से connection आपका बन सकता है multinational company join कर सकते हैं कोई बहुत बड़ी यात्राएं आपकी देखी जा सकती है धारमी की यात्रा आपकी देखी जा सकती है आपका love relation बहुत सांदार देखा जाएगा जब सुक्र बारवे घर में transit करेंगे 18 अक्टूबर से लगा कर पूरे नवंबर के महीने में आपका love relation और आ savez के साथ में 11 नवंबर को फिट शुक्रदेव में आएंगे और 13 नवंबर हो बुद्ध घ्रे आपके 1 हूँस में व्रिष्चि ग्राव में जब शुक्र और बुद्ध आपके 1 हाउस में transit करेंगे ना दोस्तों तो सबसे पहले आपके अंदर Intelligency बहुत अच्छी देखी जाएगी लेकिन कभी-कभी overconfident थोड़ा सा आपको नीचे गिरा सकता है और अपनी बातों को सही समझना नवंबर के महीने में सिर्फ अपने आपको ही सही समझना और अपने ज्यान को ही सरवत्तम समझना थोड़ा सा आपको डाउन कर सकता है ये विसेस आपको ध्यान देना होगा क्योंकि सूरे भी आपके first house में रहेंगे 16 November से लेके 16 December तक और aggression भी रहेगा इस बीच में एक महीना ऐसा होता है एक साल में थोड़ा जब aggression थोड़ा ज़्यादा देखा जाता है 16 November से 16 December जब चंदरमा के उपर सूरे रहते हैं और decision power थोड़ी कमजोर हो जाती है उस टाइम पर आप कुछ भी बड़ा लेना चाहते हैं कुछ भी खरीदना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा सोचेंगे वरिष्चिक रासी वाले तो वैसे ही बहुजा सोचते हैं क्योंकि आपका चंदरमा नीच का होता है emotional ज़्यादा हो जाते हैं कभी-कभी sentimental ज़्यादा हो जाते हैं छोटी-छोटी बातों पर possessive भी हो जाते हैं serious भी ज़्यादा हो जाते हैं क्योंकि चंद्रमा आपके नीच के होते हैं वरिष्टिक रासी के तो ये लोग ज़रों से ज़्यादा सोचने लग जाते हैं अकेले में बाते करना अकेले में रहना अकेले में ही सब कुछ करना ज़्यादा पसंद करते हैं ये लोग और 24 नवंबर को देव गुरु ब्रस्पत मारगी हो जाएंगे आपके पंचम भाव में फिफ्थ हाउस में और जब देव गुरु मारगी हो जाएंगे ना तो सबसे बड़ी बात पढ़ाई पंचम भाव होता है पढ़ाई का पंचम भाव होता है लव रिलेशन का पंचम भाव होता है संतान का तो जब देव गुरु म इंटलिजेंसी बहुत अच्छी हो जाएगी तो आपको results अच्छे मिलेंगे पढ़ाई पर फोकस अच्छा रहेगा higher education करना चाहते हैं बहुत अच्छा रहेगा कोई सोच रहें आगे बढ़ने की admission लेने की सोचिये मतना कर डालिये गुरू बहुत अच्छे हैं आपके वहीं अगर आप married हैं और अगर आप संतान की planning कर रहे हैं family planning कर रहे हैं तो देव गुरू आपको निरास नहीं करेंगे 24 नवंबर के बाद 24 नवंबर से लेकर अपरहल 2023 तक ये भी बता ज़ता हूँ आपको संतान के योग बहुत ये अच्छे हैं आपकी रासी के नुसार और इसके साथ में राहु देव तीनों महीने October नवंबर और December आपके छटे गर में ही रहेंगे healing नहीं वहां से और छटे गर में राहु देव अच्छे मने जाते हैं क्योंकि कहा जाता है कि छटे गर में त्रिसडाय भाव में राहु अच्छा फल देते हैं यानि कि रिण रोग सत्रू से जरूर आपको छुटकारा दिलवाएंगे अगर कोई रिण आपको परिसान कर रहा तो जरूर आपको वहां से बाहर निकालेंगे खासकर जब शनी मारगी हो जाएंगे और गुरू भी मारगी हो जाएंगे और इसके साथ में politics जौब के साथ म आस्मिक्ता में रूची वढ़ने लग जाती है या फिर धारमक यात्रा इंसान जरूर करता है तो टीन महीणे में हो सकता है आपके साथ में यह बताये दोस्तों ने सबी कूछ आपको की तीन महीणे में क्या होगा जिसा साफ़दानी रखनी है और थिंकिंग ना हो एंग्जाइटी ना हो टैंसन ना हो और सैटिस्फेक्शन रहे चंद्रमा का बीज मंतर है ओम स्राम स्रीम स्रोम सा चंद्रमसे नमा एक सो आड़ बार रोजाना सूर्यस्त होने के बाद और तीसरा जितना महादेव की पूजा करेंगे ओम नमस सिवाय का जाब करेंगे उतना ही आप आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे और आपके संकट परिसानिया दूर होंगी कैसे लगी आपको वीडियो लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा बने रहेगा हमारे साथ में धन्यवाद